तो आज का topic बहुत important है, दो कि आपको सबको just know 7 pillars रख़ूहोती होते हैं, 7 horse बोल सकते हैं आप 7 pillars बोल सकते हैं वो 7 pillars कई-कया है जिनमें number 1 पे होता है आपका marketing, marketing का मतलब होता है marketing की और कि सारे meaning है, marketing को तीन category में divide किया जाता है.에서 branding है न, एक होता है एड़डाइजिंग, बहुत सारे लोग मार्केटिंग को एड़डाइजिंग समझते हैं, पर एड़डाइजिंग नहीं होता है, सबसे नंबर वन पे होती है मार्केटिंग, फिर होती है हमारी सेल्स, फाइन्स, है न, ऑपरेशन्स होते हैं, टीम होती है, और माइ कोशिश करूँगा कि रोज जो मीटिंग रहे तो हम pump up हो सके हैं ताकि हमको motivation मिल सके inspiration मिल सके थाकि हम बड़े-बड़े काम कर सके हैं ठीक है हाँ जी दुबारा भी होगी लेकिन वह दुसरी meeting होगी यही meeting repeat नहीं होगी यह जो live होती है मेरी यह सिर्फ एक बार होती है यह repeat नहीं होती है आप जैसे रात में 8 बज़े होगी वहाँ पर team building के बारे में हम बात करेंगी जो हमने promise किया आपको team promise है कि आप best talent को कैसे हाइर करें मतलब हाइर करने का मतलब है कि आपके पास team हो है ना team important मतलब आप salary दें ना दें लेकिं लोग आपके लिए काम करें आपके advocate कैसे बनें जो आपका business आगे बढ़ाएं आपको promote कैसे करें